Hi guys, welcome to a brand new session of current affairs. आज की तारीख है 9 अक्टूबर 2021। हमारे दो चैनल्स हैं पिनेकल और फ्रंटियर आईएएस, और अगर अभी तक आपने इन चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम, इन दोनों को विजिट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और ये सेशन दोनों चैनल्स पर सुबह चार बजे अवेलेबल हो जाता है। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स फ्रंटियर आईएएस और S S C G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि रसायन विज्ञान में 2021 के नोबेल पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका सही जवाब था बेंजामिन लिस्ट और डेविड मैकमिलन। और दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि F I H hockey stars award 2020-21 में महिला प्लेयर ऑफ the year के खिताब से किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका सही जवाब था गुरजीत कौर। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन देखो आज के सेशन का। साहित्य का नोबेल पुरस्कार 2021 विजेता अब्दुल रजाक गुरना किस देश से संबंधित हैं? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी तंजानिया। तो ब्रिटेन में रह रहे तंजानिया के लेखक अब्दुल रजाक गुरना को इस साल का साहित्य का नोबेल पुरस्कार देने की घोषणा की गई। उन्हें यह पुरस्कार अपने मूल स्थान से विस्थापित लोगों और उस जगह पर पड़ने वाले प्रभाव को अपनी कृतियों के जरिए दर्शाने के लिए दिया गया है। यह उन्हें तस्वीर में देखिए, वह अंग्रेजी में लिखते हैं। साहित्य के लिए नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले वह अफ्रीका में जन्मे छठे लेखक हैं। उनका सबसे प्रसिद्ध उपन्यास पैराडाइज है, जिसे 1994 में बुकर पुरस्कार के लिए चुना गया था। गुरना वर्तमान में यूके में रहते हैं और केंट विश्वविद्यालय में अंग्रेजी साहित्य पढ़ाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, भारतीय वायुसेना दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी 8 अक्टूबर। तो भारतीय वायुसेना दिवस हर साल 8 अक्टूबर को भारतीय वायुसेना द्वारा मनाया जाता है। इस वर्ष भारतीय वायुसेना ने अपनी 89वीं वर्षगांठ मनाई। भारतीय वायुसेना को आधिकारिक तौर पर 8 अक्टूबर 1932 को ब्रिटिश साम्राज्य द्वारा रॉयल इंडियन एयरफोर्स के रूप में स्थापित किया गया था। 1950 में इसका नाम बदलकर भारतीय वायुसेना यानी इंडियन एयरफोर्स कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नवीनतम हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में भारत का रैंक क्या है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी 90। तो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में भारत की रैंक पिछले साल के मुकाबले 6 पायदान गिरकर 90 पर आ गई है, जो दुनिया के सबसे अधिक यात्रा अनुकूल पासपोर्टों को सूचीबद्ध करता है। सूचकांक देशों के पासपोर्ट को उन गंतव्यों की संख्या के अनुसार रैंक करता है जहां उनके धारक बिना पूर्व वीजा की यात्रा कर सकते हैं। यह ranking international air transport association IATA द्वारा उपलब्ध कराए गए आंकड़ों के विश्लेषण पर आधारित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सैन्य प्रशिक्षण अभ्यास अजय वॉरियर किन दो देशों के बीच आयोजित किया जाता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, भारत और यूके। तो भारत यूके संयुक्त सैन्य प्रशिक्षण अभ्यास अजय वॉरियर का छठा संस्करण चौबटिया उत्तराखंड में शुरू हुआ और 20 अक्टूबर 2021 को समाप्त होगा। यह अभ्यास मित्र देशों के साथ अंतर संचालनीयता विकसित करने और विशेषज्ञता साझा करने की एक पहल का हिस्सा है। इस अभ्यास के दौरान भारतीय सेना की एक इन्फेंट्री कंपनी और यूके सेना की एक समान ताकत अपने अपने देशों में विभिन्न सैन्य अभियानों के संचालन के दौरान अपने अनुभवों को साझा करेगी। बात कर लेते हैं यहाँ पर द यूनाइटेड किंगडम की, तो इसमें आता है इंग्लैंड, स्कॉटलैंड, वेल्स और नॉर्दर्न आयरलैंड। इसकी कैपिटल और लार्जेस्ट सिटी है लंदन, करेंसी है पाउंड स्टर्लिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में रजत पदक किसने जीता है? तो इसका सही जवाब है option number B, Anshu Malik. तो अंशु मलिक विश्व चैंपियनशिप में रजत पदक जीतने वाली देश की पहली महिला पहलवान बन गई हैं। वह विश्व चैंपियनशिप फाइनल में पहुंचने वाली तीसरी भारतीय हैं। यह तस्वीर में देखिए, उनसे पहले सुशील कुमार और बजरंग पुनिया विश्व चैंपियनशिप का फाइनल खेलने का कमाल कर चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हाल ही में किस योजना के तहत पर्यटन मंत्रालय ने बौद्ध सर्किट विकास के लिए 325.53 करोड़ रुपए लागत की पांच परियोजना को मंजूरी दी है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, स्वदेश दर्शन योजना। तो हाल ही में स्वदेश दर्शन योजना के तहत पर्यटन मंत्रालय ने बौद्ध सर्किट विकास के लिए 325.53 करोड़ रुपए की लागत से पांच परियोजना को मंजूरी दी है। इसने केंद्र सरकार की देखो अपना देश पहल के हिस्से के रूप में एक बौद्ध सर्किट ट्रेन एफएम टूर का भी आयोजन किया है। इस दौरे में बिहार में गया, बोध गया, राजगीर, नालंदा और उत्तर प्रदेश में सारनाथ, वाराणसी गंतव्य शामिल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एनटीसीए ने गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान और तमोर पिंगला वन्यजीव अभयारण्य के संयुक्त क्षेत्रों को टाइगर रिजर्व घोषित करने के किस राज्य सरकार के प्रस्ताव को मंजूरी दी है? तो सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, छत्तीसगढ़। तो राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण एनटीसीए ने छत्तीसगढ़ सरकार के गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान और तमोर पिंगला वन्यजीव अभयारण्य के संयुक्त क्षेत्रों को टाइगर रिजर्व घोषित करने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। नया रिजर्व मध्य प्रदेश और झारखंड की सीमा से लगे राज्यों के उत्तरी भाग में स्थित है। उदांती सीता नदी, अचानकमर और इंदिरावती रिजर्व के बाद छत्तीसगढ़ में यह चौथा टाइगर रिजर्व होगा। गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान देश में एशियाई चीतों का अंतिम ज्ञात निवास स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किस राज्य ने एक विशेष टीकाकरण पहल मिशन कवच कुंडल शुरू की है? तो सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, महाराष्ट्र। तो महाराष्ट्र के स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने कहा कि राज्य में कोविड 19 वैक्सीन अभियान को तेज करने के लिए महाराष्ट्र सरकार एक विशेष टीकाकरण पहल मिशन कवच कुंडल शुरू करेगी। यह अभियान राज्य में 14 अक्टूबर तक लागू रहेगा।
इसका लक्ष्य प्रतिदिन कम से कम 15 लाख लोगों को टीकाकरण करने का है। बात करें यहाँ पर महाराष्ट्र की, तो इसके फेमस डैम्स में आता है Mini Mata Bango dam, Hasdeo river. Thermal power plants में आता है Korba super thermal power plant और सिपा थर्मल पावर प्लांट। इसके टाइगर रिजर्व्स में आता है Achanakmar tiger reserve, Udanti Sitanadi tiger reserve और इंदिरावती टाइगर रिजर्व। छत्तीसगढ़ की कैपिटल है रायपुर, गवर्नर है Anusuiya Uikey, chief minister Bhupesh Baghel. Next question देखो, विश्व निवेशक सप्ताह यानी वर्ल्ड इन्वेस्टर वीक कब मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, चार अक्टूबर से दस अक्टूबर। तो international organisation of securities commission IOSCO चार अक्टूबर से दस अक्टूबर 2021 तक अपना पांचवा वार्षिक विश्व निवेशक सप्ताह शुरू करने की तैयारी कर रहा है। विश्व निवेशक सप्ताह निवेशक शिक्षा और संरक्षण के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने और इन दो महत्वपूर्ण क्षेत्रों में प्रतिभूति नियामकों यानी सिक्योरिटीज रेगुलेटर्स की विभिन्न पहलों को उजागर करने के लिए आईओएससीओ द्वारा प्रोत्साहित एक पहल है। अभियान के प्रमुख संदेश दो विषयों पर आधारित होंगे, स्थायी वित्त यानी सस्टेनेबल फाइनेंस और धोखाधड़ी और घोटालों की रोकथाम यानी frauds and scams prevention. Next question देखो, निम्नलिखित में से किसने विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में 59 किलोग्राम वर्ग में कांस्य पदक जीता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, सरिता मोर। तो सरिता मोर ने स्वीडन की जोहाना लिंडबॉर्ग को हराकर विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में 59 किलोग्राम वर्ग में कांस्य पदक जीता। वह विश्व चैंपियनशिप में कांस्य पदक जीतने वाली छठी भारतीय महिला पहलवान बनी है। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विक समरी की। तो 2021 में लिटरेचर के नोबेल प्राइज प्राप्तकर्ता अब्दुल रजाक गुरना तंजानिया से बिलोंग करते हैं। इंडियन एयरफोर्स डे 8 अक्टूबर को मनाया जाता है। लेटेस्ट हेनले पासपोर्ट इंडेक्स के अनुसार इंडिया की रैंक है 90। एक्सरसाइज अजय वॉरियर इंडिया और यूके के बीच आयोजित किया जाता है। वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप में सिल्वर मेडल हासिल किया है अंशु मलिक ने। स्वदेश दर्शन स्कीम के तहत मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने बुद्धिस्ट सर्किट डेवलपमेंट के लिए 325.53 करोड़ रुपए मंजूर किए हैं। छत्तीसगढ़ ने गुरु घासीदास नेशनल पार्क और तैमूर पिंगला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से कंबाइंड एरिया को टाइगर रिजर्व डिक्लेयर करने का घोषित किया है। मिशन कवच कुंडल महाराष्ट्र में शुरू किया गया है। वर्ल्ड इन्वेस्टर वीक अक्टूबर 4 से 10 अक्टूबर तक मनाया जा रहा है। और वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप में 59 किलोग्राम कैटेगरी में सरिता मौर्य ने ब्रॉन्ज हासिल किया। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में रजत पदक किसने जीता है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, साहित्य का नोबेल पुरस्कार 2021 विजेता अब्दुल रजाक गुरना किस देश से संबंधित हैं? इन दोनों क्वेश्चंस का आंसर आपको नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर करना है। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा।
साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारे दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much.